नमस्कार मेरे प्यारे बच्चों, आज हम क्लास एट का नया चैप्टर करेंगे द सेल. अब देखो बच्चों, इस चैप्टर को हम लाइन वाइज लाइन स्टडी करेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका, starting with the first line. इस चैप्टर में बच्चों हम क्या पढ़ेंगे तो discovery of cell, unicellular organism है, ये सारे टॉपिक हम डिस्कस करेंगे। तो स्टार्टिंग करते हैं चैप्टर की। All living organisms carry out certain functions such as nutrition, excretion, reproduction and show the characteristic of life. तो बेटा जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं उनके अंदर बेटा कुछ ना कुछ करेक्टरिस्टिक होते हैं। उनकी क्या करेक्टरिस्टिक वजह कुछ ना कुछ फंक्शन कैरी आउट करेंगे, जैसे न्यूट्रिशन, एक्सक्रीशन और रिप्रोडक्शन। खाना लेंगे, वेस्ट होगा वो निकाल लेंगे, रिप्रोडक्शन करेंगे, ठीक है। तो different sets of organ and tissue perform various function. तो उनकी बॉडी के अंदर बच्चों अलग अलग जो ऑर्गन्स होते हैं वो अलग अलग काम करते हैं। जैसे बच्चों एक्सक्रीशन के लिए हमारा अलग ऑर्गन है, रिप्रोडक्शन के लिए अलग है, खाना खाने के लिए अलग है, ठीक है। The basic structure unit of organism and tissue is the cell. तो बच्चों जो अपना ऑर्गन्स हैं या जो आपका टिश्यू है, इनका आधार क्या है बच्चों? आपका सेल है। मतलब किससे मिलकर बने होते हैं ये? सेल से। Which can also perform all this function individually. तो बच्चों जो ऑर्गन या जो टिश्यू आपके काम कर रहे हैं न्यूट्रिशन का, एक्सक्रीशन का, रिप्रोडक्शन का, ये काम सेल बच्चों अकेले इंडिविजुअली तौर पे भी कर सकती है, अकेला अकेले भी ये काम कर सकती है। ग्रुप में करना जरूरी नहीं है, सेल सेल ये इंडिविजुअल लेवल पे भी कर सकती है। Therefore a cell is considered the basic unit of life. तो बच्चों सेल को हम क्या बोलते हैं? ये बेसिक यूनिट ऑफ लाइफ है। मतलब किसी भी लाइफ है, लाइफ का आधार क्या है बच्चों? आपका सेल है। Similarly cell assemble together make different tissue. तो बच्चों बहुत सारी सेल इकट्ठी हुई क्या बनाएंगे बच्चों? आपका टिश्यू बनाएंगे। टिश्यू से क्या बनेगा बच्चों? आपका ऑर्गन, ऑर्गन से organ system and finally an organism. तो बच्चों ऑर्गन सिस्टम से क्या बनेगा आपका ऑर्गेनिज्म, ठीक है। Therefore a cell is also considered the basic structural unit of life. तो सेल क्या बच्चों किसी की basic structural unit of life है। तो सेल क्या बच्चों structural and functional unit of a life है। The cell is the basic structural and functional unit of life. The study and structure of function of cell is known as cytology. और तो जो सेल का फंक्शन को, स्ट्रक्चर को स्टडी करते हैं उस साइंस को क्या बोलते हैं बच्चों में? साइटोलॉजी बोलते हैं, ठीक है। तो बच्चों सेल को समझने से पहले देखो इस तरीके से देखो, जैसे बच्चों हमारा हाउस होता है, घर है, घर बच्चों कैसे बनता है? छोटे छोटे यूनिट से मिलकर बनता है। तो सबसे छोटी यूनिट क्या है बच्चों आपकी? ब्रिक्स है। तो ब्रिक्स क्या बच्चों आपकी? सेल है। वो बहुत सारी ब्रिक्स का इकट्ठे होकर क्या बनाया बच्चों? मैंने वाल बनाया। तो वाल को बच्चों हम टिश्यू मान सकते हैं। तो वाल, बहुत सारी वाल से इकट्ठे क्या बनाएगा बच्चा आपका? रूम बनेगा। और बहुत सारे रूम को इकट्ठा करके हम क्या बनाएंगे? अपना हाउस बनाएंगे। तो इस तरीके से बच्चों हम समझ सकते हैं, ठीक है। Bricks as considered cell, wall is considered tissues, and room is considered as organ, and house is considered as an organ system.
नेक्स्ट है बच्चों आपका discovery of cell. In Robert Hooke 1665 observed slice of cork under a simple magnifying device. तो रॉबर्ट हुक बच्चों एक साइंटिस्ट है, उसने बच्चे 1665 में सेल्फ डिजाइन माइक्रोस्कोप था उसका, तो उसने बच्चे जो पेड़ की कोरक होती है ना बच्चे, किसी प्लांट की कोरक ली, उससे बच्चे उसने क्या नोटिस किया, कोरक ली उसने देखते हैं क्या नोटिस किया। Cork is a part of a tree of a tree. He took thin slices of cork observed under a microscope. He notice a partitioned hexagonal boxes और कंपार्टमेंट इन the cork slice. तो बच्चे उसने इस तरीके के अंदर दिखाई दे रहे हैं ना आपको यहाँ पे, इस तरीके के कंपार्टमेंट उसने जो आपका अनीबी का छत्ता होता है ना, मधुमक्खी का छत्ता होता है, ऐसे ऐसे कंपार्टमेंट बच्चे उसने क्या किए, नोटिस किए। These boxes appeared like a honeycomb. He also noticed that one box has separated from the other by a wall or partition. तो बच्चे आपने देखा होगा मधुमक्खी का छत्ता होता है, वो एक बॉक्स है बच्चे दूसरे बॉक्स से क्या होता है बच्चों, सेपरेट होता है, ठीक है। हुक क्वाइंट the term, तो बच्चे जो रॉबर्ट हुक था उसने बच्चों इसको क्या नाम दिया, सेलुला। सेलुला का मीनिंग क्या होता है बच्चों आपका, रूम, और सेल और each box. The box और cell observe by Hooke in the cork were actually dead cell. तो बच्चे उसने प्लांट की जो बार्क ली थी वो क्या थी बच्चों, डेड सेल थी। तो यदि क्वेश्चन पूछा जाता है सेल की सबसे पहले डेड सेल किसने देखा था बच्चों, रॉबर्ट हुक ने देखा था। Even after Hooke discovered cell in sixties is much after the much was known about this structure for next 150 years. तो 150 ईयर्स तक बच्चों इस सेल के बारे में ज़्यादा डिस्कवरी नहीं की गई थी। In 16th century, Antonie Leeuwenhoek, other scientists made improved microscope and studied unicellular organism and living cells. So it is what 16th century, century that our knowledge was of the cell increased. तो बच्चे सिक्सटीन सेंचुरी के आसपास था जब कुछ ले, ले, साइंटिस्ट थे आपके लीवेनहुक और अदर साइंटिस्ट थे, उन्होंने माइक्रोस्कोप को क्या किया बच्चे, थोड़ा और लेवल बड़ा किया उनको, और उन्होंने स्टडी किया था सेल के बारे में, ठीक है। नेक्स्ट है बच्चे आपका the cell theory. In 1838, two German biologists, Matthias Schleiden and Theodor Schwann, put forward the cell theory of a life. The main point of this theory are as follows. जो बच्चे दो साइंटिस्ट थे उन्होंने 1838 में सेल थ्योरी दी थी, उनके क्या, क्या पॉइंट थे बच्चों हम देखते हैं। All living things are made of cell. सभी लिविंग थिंग्स बेटा किससे बनी होती हैं, सेल की। Such, such as a wall is made of bricks, hence cells are bricks structural unit of a life. They are complex living structure. अब देखो बच्चे, हमारी बॉडी किससे बनी होती है बच्चों, जितनी भी लिविंग थिंग्स हैं सभी किससे बनी होती है बच्चों, आपकी सेल बनी से बनी होती हैं। और सेल क्या बच्चे आपका एक कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर है। कैसा स्ट्रक्चर है बच्चों आपका, कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर है। All cells are similar in their basic structure and function but are not identical. They differ in size and function. Structure और साइज क्या होगा बच्चों उनका अलग अलग होगा, ठीक है। फंक्शन क्या हो सकता है उनका, सेम हो सकता है, लेकिन स्ट्रक्चर क्या होगा बच्चों उनका अलग अलग होता है। New cells are perform due to division of old cell. तो नई सेल बच्चों जो फॉर्म होती है आपकी, जो पुरानी सेल टूटती है ना, उससे न्यू डिवाइड होंगी तो नई सेल आपकी फॉर्म हो जाएँगी। The organisation of cell in the body of living organism determine its structure.
देखो बच्चे, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ सेल, सेल किस तरीके से ऑर्गेनाइज होती है, किस तरीके से असेंबल होती हैं in the body of living organism. तो बच्चों लिविंग ऑर्गेनिज्म है उसके अंदर वो किस तरीके से अरेंज होती है वो उसका स्ट्रक्चर डिफाइन करती है। The way an organism function depend on the way of the cell work. अब देखो बच्चों इसका मतलब क्या है, जैसे बच्चों हमारी मस्कुलर सेल होती हैं उनका स्ट्रक्चर क्या होगा बच्चों अलग होगा, नर्व सेल होती है उनका स्ट्रक्चर क्या होगा बच्चों अलग होता है। तो उनका बच्चों जो काम करने का तरीका उनको सेल के स्ट्रक्चर पे भी डिपेंड करता है। तो बच्चों सेल को दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया था, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म और मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म। यूनिसेलुलर क्या होते हैं बच्चों, there are various organism living around us are not visible to our naked eyes. तो बच्चे बहुत सारे जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है हमारे आसपास प्रेजेंट है जिनको मतलब नेक्ड आई से मतलब बिना किसी ग्लासेस के या माइक्रोस्कोप की से नहीं देख सकते हैं। These are called unicellular organism. These organism can be seen only through a microscope. तो बच्चों इन ऑर्गेनिज्म को बच्चों माइक्रोस्कोप से ही देख सकते हैं, जैसे अमीबा, पैरामीशियम, बैक्टीरिया, ठीक है बच्चों। तो बच्चों जो ऑर्गेनिज्म हमारे नेक्ड आई से नहीं दिखाई देगा, बहुत ही माइन्यूट छोटे छोटे ऑर्गेनिज्म होते हैं, वो क्या बोलते हैं बच्चे, यूनिसेलुलर। इनके अंदर बच्चे सिर्फ सिंगल सेल प्रेजेंट होती है, जैसे आपका अमीबा, ये सिर्फ बच्चे आपकी अमीबा की है, ये है पैरामीशियम की, ठीक है। नेक्स्ट है बच्चों आपका मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म। तो मल्टी, जैसे बच्चे नाम से पता चल रहा है मल्टी, ऐसा ऑर्गेनिज्म जिसके अंदर बहुत सारी सेल हो। मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म है hundred of million of cell, this cell can be seen only with the help of microscope. तो बच्चे सेल का जो ऑर्गेनिज्म बनाना वो तो हम नेक्ड आई से देख सकते हैं, लेकिन अलग अलग सेल को देखेंगे तो बच्चों उसको हम किससे देखेंगे, माइक्रोस्कोप से ही देख सकते हैं। Cell of animal and plant differ from each other in some respect, most of the components are similar. तो बच्चों दो तरीके के सेल हैं आपकी, प्लांट सेल है और एनिमल सेल है। कुछ कैरेक्टरिस्टिक तो बच्चों में क्या होती है सेम होती है, कुछ क्या होती है बच्चों की अलग अलग होती हैं। हम आगे चैप्टर में स्टडी करेंगे, ठीक है। साइटोलॉजी बारे में पढ़ चुके हैं। Shapes and size of cell. In multicellular organism cells have special jobs to do. जैसे बच्चे हम हैं, हम क्या हैं बच्चों, मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म है। तो बच्चों हमारे पास जो हमारी बॉडी है उसके अंदर हमारे अलग अलग काम होते हैं, जैसे रेस्पिरेशन है, एक्सक्रीशन है, रिप्रोडक्शन है, हार्ट का जो काम है, पंपिंग ऑफ the blood है, ब्लड का सर्कुलेशन है। तो बच्चों अलग अलग काम होते हैं, ठीक है। तो अलग अलग सेल की बच्चों क्या होना चाहिए, शेप और साइज होना चाहिए। जैसे बच्चों एग्जांपल यहाँ पे nerve cell for example have fibres that may be more than one metre long. जो बच्चों हमारी नर्व सेल होती है जो मैसेज सेंड करने का काम करती है हमारे one body part to another part, वो क्या होती है बच्चों आपकी फाइबर्स धागों जैसी होती है बच्चों आपकी। और क्या होगी बच्चों, ये वन मीटर लॉन्ग की होगी। Muscle cells expand and contract. जैसे बच्चों में हैंड को हम कैसे करते हैं, एक्सपेंड और कॉन्ट्रैक्ट करते हैं ना बच्चों, ठीक है। They are long their shape help them. जैसे बच्चों कोई मसल तो यहाँ पे क्या हो जाएंगे आपकी कॉन्ट्रैक्ट होगी, और कुछ मसल्स क्या होंगी बच्चों आपकी रिलैक्स होंगी। ऊपर वाली तो क्या हो रही है बच्चों आपकी कॉन्ट्रैक्ट हो रही है, और नीचे वाली क्या हो रही है बच्चों आपकी रिलैक्स हो रही है, ठीक है। Their long thin shape help them to do this. The outer layer of the skin form a protective layer over body. जैसे बच्चों हमारी स्किन का आउटर लेयर है उसको क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है। Their flat shape help them to cover a large area. यदि बच्चों कोई उसका ए फ्लैट चीज है तो एरिया क्या करेगी बच्चों, वो ज़्यादा कवर करेगी, ठीक है।
White blood cell present in blood cells can change their shape. जो बच्चों व्हाइट ब्लड सेल है हमारे ब्लड के अंदर प्रेजेंट है, जो सोल्जर का काम करते हैं, डिस्ट्रॉय करते हैं जर्म्स को, उनकी शेप क्या हो सकती है बच्चे अपनी शेप को चेंज कर सकते हैं। Plant cell located on the outer part of the stem give strength to a plant. जो बच्चों प्लांट सेल के अंदर जो आउटर पार्ट के अंदर स्टेम के अंदर जो सेल होती हैं वो क्या करती है बच्चों, उसको स्ट्रेंथ प्रोवाइड करती हैं। These cells have a thick cell wall for support. Some cells in plant are used to store food. These cells are larger than other cell. तो बच्चों प्लांट के अंदर सेल वॉल होता है, एनिमल के अंदर बच्चा सेल वॉल नहीं होता है, ठीक है। और प्लांट के अंदर बेटा सेल वॉल होता है, क्या करेगा उसको सपोर्ट प्रोवाइड करेगा, और कुछ प्लांट के अंदर बेटा वो खाना भी स्टोर करता है। नेक्स्ट है बच्चों आपका the egg of a bird is only a single cell. Egg जो बच्चे आपका पक्षी होता है ना बच्चों, उस पक्षी का जो एग होता है बच्चों, किसी बर्ड का जो एग होता है वो बच्चों एक सिंगल सेल होता है। जैसे बच्चों ओस्ट्रिच है, ओस्ट्रिच का एग बच्चों कितना साइज होता है आपका वन सेंटी मिलीमीटर से वन थर्टी मीटर मिलीमीटर, क्या बच्चों उसका ये साइज है। और ये सबसे बड़ी सेल है जो ओस्ट्रिच के एक सिंगल सेल ओस्ट्रिच के जो एग के अंदर होती है। और स्मॉलेस्ट सेल कौन सी बच्चा आपका zero point zero zero one metre से zero point zero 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 five millimetre found in bacteria. The smallest cell in human body are the red blood cell. Human body के अंदर बेटा सबसे छोटी सेल कौन सी है, रेड ब्लड सेल। इनका साइज कितना बच्चों zero point zero zero seven metre. और टिपिकल सेल कितने बच्चों आपकी, टिपिकल सेल इज कोई भी नॉर्मल सेल है बच्चों उसका डायमीटर कितना होगा आपका zero point zero two millimetre. It can only be seen through a powerful microscope. It in plants like jute hemp the fibre cell are few centimetre long. तो बच्चों यहाँ पे अलग अलग प्लांट और एनिमल के आपके कुछ सेल्स के बारे में दे रखा है। अब देखो बच्चों यहाँ पे ओस्ट्रिच की सेल दिया है, तो इसका मतलब ये नहीं है ओस्ट्रिच आपका सबसे लार्ज एनिमल होगा, ठीक है। तो बहुत सारी सेल इकट्ठी हुई क्या बनाएगी बच्चों आपका एक बड़ा एनिमल बना सकते हैं। An amoeba is a unicellular organism with no definite shape. Its pseudopodia will help to move and feed, keep appearing and disappearing. तो बच्चों ये अमीबा क्या बच्चों आपका एक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है। तो बच्चों इसके यहाँ पे एक वर्ड आया है स्यूडोपोडिया। स्यूडोपोडिया क्या होता है बच्चों, देखते हैं अभी। देखो बच्चों, जैसे बच्चों ये आपकी शेप है, एक अमीबा की शेप है, ठीक है। अमीबा की शेप क्या होती है बच्चों, फिक्स शेप नहीं होती है, ठीक है। जैसे अमीबा का बच्चों यहाँ पे खाना प्रेजेंट है, खाना इनगल्फ करना है, तो बच्चों इसका ये जो शेप है ना, इस तरीके से क्या कर लेगा बच्चा आपकी ये एक्सटेंड कर लेगा, एक्सटेंड कर लेगा बच्चों। इसको क्या कर लेगा बच्चों, ये इनगल्फ कर लेगा, इनगल्फ कर लेगा। तो बच्चों जो इसकी ये मूवमेंट है, जो ये पाँव से आपको दिखाई दे रहे हैं, ये क्या बच्चे इसके स्यूडोपोडिया है। इनको बच्चों हम क्या बोलते हैं, फॉल्स फीट भी बोलते हैं, फॉल्स फीट बोलते हैं, नकली के पाँव बोलते हैं, ठीक है। ये अपनी शेप क्या बच्चों अकॉर्डिंग टू सिचुएशन क्या करता है, चेंज करता रहता है, ठीक है। तो बच्चों ये था आपका इस चैप्टर का फर्स्ट पार्ट। सेकंड चैप्टर में आगे वीडियो में हम सेकंड चैप्टर पार्ट करेंगे इसका। Thank you, have a nice day.